हेलो नमस्ते सच्छियकाल आदाग वेलकम बैक टो माई चानल आज मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आई हूँ और इस वीडियो में आप मेरे बारे में जानेंगे ये मेरे इंट्रोडक्शन वीडियो है इसमें मैं आपको अपने बारे में सब कुछ बताऊंगी चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरा नाम प्रबलीन कॉर है मैं क्लास 6 में पढ़ती हूँ मेरे स्कूल का नाम श्री औरबिंदो स्कूल आफ इंटेग्रल एजुकेशन है ये सेक्टर 27 प्लाट A में है तो चलिए सबसे पहले तो मेरे स्कूल के बारे में ही बात कर लेते हैं मेरा जो स्कूल है वो बहुत ही अच्छा स्कूल है और हमारी पूरे साल ऑनलाइन क्लास लगती आ रही है आज तक हमारी कोई भी क्लास मिस नहीं हुई है हमारी ऑनलाइन क्लास रोज लगती है एक पूरा जो है शेड्यूल है ऑनलाइन क्लास का उसके अकॉर्डिंग हमारी क्लास लगती है और जो टीचर्स हैं वो भी हमें बहुत सपोर्ट कर रही है हमारा हर काम में साथ देते हैं हमारे टीचर्स भी मेरे स्कूल में हर तरह की activities कराई जाती है जैसे की मेरे स्कूल में clubs भी है dance club है, music club है, enrichment activities का भी club है games club भी है, art and craft club भी है मतलब हमारे स्कूल में सारी चीज़े होती है एक भी चीज मिस नहीं हुई है अब हमारी online classes भी है एक app है Google Classroom उस पर हमारी सारी classes है उस पर हमारा online work आता है और हम वहाँ पर work submit करते हैं मतलब सारा कुछ ऐसे ही चल रहा है जैसे पहले चलता था मतलब ऐसे एक परसेंट भी ऐसा नहीं लगा कि हम किसी दिन school नहीं गए है मतलब बहुत smoothly जो है वो सारा कुछ चल रहा है तो यह थी मेरी school के बारे में बाचीत तो चलिए अब मैं आपको अपने बारे में कुछ जानकारी देती हूँ सबसे पहले तो मैं अपनी hobbies की बात करती हूँ मेरी hobbies हैं मुझे reading करना बहुत अच्छा लगता है new new books परना बहुत अच्छा लगता है हम जादा knowledge गेन कर पाते हैं और उससे जो है हमारी mental maths भी बढ़ती है तो मुझे hobbies में reading करना पसंद है और मुझे dance करना भी बहुत पसंद है जब भी मुझे समय मिलता है free time मिलता है तो उसमें मैं अपनी थोड़े सी dance की practice कर लेती हूँ और dance करने से हमारी body energetic भी हो जाती है जैसे हम काम करते करते सुस्त हो जाते हैं तो यह नहीं कि हमें काम करते रहना चाहिए हमें बीच में breaks भी लेने चाहिए जैसा कि हम उस break में dance की practice कर सकते हैं अपना favorite music को सुन सकते हैं song सुन सकते हैं और हमें देन में थोड़े से nuts भी लेने चाहिए या वो जो break time है उसमें हम अपने घर में घूम ले थोड़ा सा nature को देख लें नेचर में चले जाए और मेरी एक और hobby भी है art and craft मुझे art करना बहुत ही अच्छा लगता है मैं drawing files में कुछ कुछ बनाती रहती हूं और जो भी मैं बनाती मुझे वो बहुत ही अच्छा लगता है और मेरा सबसे जादा interest तो craft में है क्योंकि मैं paper से बहुत कुछ बनाती हूं बहुत कुछ बनाती हूं और पूरे lockdown में मुझे लगता है कि मैंने इतनी सारी craft work किया है इतना सारा craft work किया है कि मेरे पास से कलमीरा है उसका जो सबसे बड़ा वाला box है वो मैंने craft के work से पूरा भर रखा है मैं आपके साथ एक दिन video share करूँग अपने craft work की मुझे art and craft भी बहुत अच्छा लगता है तो हमें पढ़ाई के साथ और activities भी करने चाहिए यह नहीं है कि हम सिरफ पढ़ाई-पढ़ाई में हैं तो हमें पढ़ाई के साथ जैसे ही dance करना चाहिए art के activities भी करने चाहिए story books भी read करने चाहिए तो यह थी मेरी hobbies reading story books, dancing and art and craft फ्रेंड्स मुझे dance करना तो बहुत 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 अच्छा लगता है और मेरे पास एक dance की performance भी है जिसे मैंने कॉर्बी के परांदा सौंग पर किया है तो क्यों ना मैं आपके साथ वो video share करूँ तो चलिए अब आप थोड़ी सी नज़रे डालें मेरे इस dance के उपर झाले टीज़रे इसाले है झाल झाल देखा आपने ये थी मेरी डांस की वीडियो तो अगर आपको मेरी आज की इंट्रोडक्शन वीडियो और डांस की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को धेर सारे लाइक दें इसे जल्दी से जल्दी लाइक कर दें इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शियर करें और न मेरी आज की ये वीडियो कैसी लगी हो और अगर आप मेरे चानल पर बिल्कुल न्यू न्यू हो नए नए हो तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब कर दें साथ में जो है रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा आप उसे टाप करकर ग्रे बना दें और जो साथ में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे थेंक यू फो वाचिंग माई वीडियो बाबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में